नमस्कार दोस्तों स्वागे थे अपनी यूट्यूब चैनल टॉप ट्रेंडिन जीके में है दोस्तों अभी जो आपके ससी की दोरा देली पुलिस कॉंस्टेबल के एक्जाम कंड़क कर रहे हैं तो प्रतेक से पर यहाँ पर एक फंक्शन से स्वाल पूछा जा रहा हैं जैसे और यहाँ पर फंक्शन से स्वार पूछा जारा जैसे की बराबर दे दिया और फिर दे दिया 128 भाग 22 भाग 4 भाग 2 तो इनका क्या एंसुर आएगा तो यह भी अपन कवर करेंगे तो सबसे पहले देख लेते हैं जो राउंड के फंक्शन साथ कर दूगा यह राउंड का म पांच कर सकता हूं राउंड के रूप में क्योंकि यहाँ पर पॉइंट के बाद पांच या पांच से अधिक हैं तो उसको आप ज्यादा राउंड अप कर सकते हो तो पांच हो जाएगा तो यह तो सिंप्ली राउंड का मतलब आपको समझ में आ गया होगा अब देखिए क तो आगे बड़े उससे पहले में आपको बता दूँ अनेकेडमी आपके लिए लेके आया है SSE Chamber League जो कि परतेक मंत के 30 तारीक को कंडेक्ट होती हैं और बिल्कुल free of cost आप इसमें mock test attempt कर सकते हो यह जिए आपके अच्छी rank आती हैं तो इसमें आपको price भी जीश सकते हो जो क attempt करना आपको link description box से मिल जाएगी enrollment करने की total number of 100 questions है objective type का questions negative marking है और यह दी आप coupon code apply करते हो TTG के तो enrollment आप freely कर सकते हो और plus subscription में भी आप special 10% का discount इस coupon code से पर आप कर सकते हो जो बेहतरी rank लेके आएंगे एक से लेके 5 से तक उनको अच्छा price और scholarship भी दी जाएगी तो description box में लिंक है वासे जरूर enroll करना तो दोस्तों सबसे पहले देख लेते हैं आपका round वाला क्या function है तो किस परकार से स्वाल बन सकता है आपर स्वाल इस परकार से आ सकता है सबसे पहले में बता दूँ जैसे कि सवाल आ गया आपके exam में तो ऐसे देदेगा आपके बराबर R O U N D फिर द जिट्ट तो पहले है तो 15.56 यह आपके में सिंख्या हो जाएगी नंबर हो जाएगा उसके बाद कितने डिजिट तक आपको round करना है तो एक डिजिट तक करना है तो मैंने या पर एक कर दूँगा कॉमा के बाद एक हैं इसका मतलब है जैसे कि 15.56 है इसको आप round करेंगे त तक आप उसको round कर रहे हो जैसे कि यहाँ पर एक number तक आप एक संखे तक round कर रहे हैं so जितनी संखे तक कर रहे हो इसके बाद वाली just संखे देखे 5 के बाद just निए क्या एच्छ है क्या बाद वाली जो संख्या है वो 5 या 5 से बड़ी हैं बिल्कुल बड़ी है तो आप जो round कर रहें उसमें एक add कर देंगे तो answer क्या आना चाहिए तो यहाँ पर देख लेते हैं क्या answer आता है तो यहाँ पर मैंने एक उदार्ण यह round वारा लिया है इस पर मैं double click करता हूँ तो यह formula इस फरकार से formula हो जाएग यह function होता है formula तो आप डारेक्ट जो करते हो यह देखिए function है round हो गया फिर 15.55 और comma एक है तो एक डिजिट तक मैंने round किया तो answer क्या आ जाएगा तो इसको मैं ok करता हूँ यह enter किया तो 15.6 का answer आ गया तो इस परकार एक और example मैं आपको बता देता हूँ जैसे कि यह वाला हो गया तो इसमें आप क्या देख पा रहे हो 16.142 है और इसको 2 comma के बाइद क्या है 2 है 2 का मतलब क्या हुआ इसको 2 डिजिट तक आपको round करना है तो 2 डिजिट तक मैं इसको round करूंगत कैसे हो गया तो 16 के बाद आपके point decimal के बाद 2 डिजिट आनी चाहिए तो 1 और 4 आ जाएगी क्यों के जश्ट देखें 2 डिजिट जो खतम होती है दूसरी डिजिट उसके बाद वाले सेंख्या क्या है वो 2 है क्या 2 5 या 5 से बड़ी होनी चाहिए उस case में ज्यादा होगा आपके लेकिन ये 2 5 से छोटा इसका मतलब 1 4 एज इट इज आ जाएगा तो ये round होके क्या होगे आपके 16 point इसको मैं ये आपके 16 point 1 4 एज रहेगा और यहाँ पर मैं बात करूँ ये जैसे कि आपको इस सिंख्या को round करना है तो कैसे करेंगे तो सारा concept कवर हो जाएगा 21 point 6 1 2 इसमें में 0 कर दूँ 0 का क्या मतलब हो गया कि decimal के बाद कुछ भी सिंख्या नहीं आनी चाहिए तो यहाँ पर 21 point 6 1 2 है तो decimal के बाद देखिए दसमलों के बाद जो सिंख्या है वो क्या 5 या 5 से बड़ी है बिलकूल वो सिंख्या 6 है जो 5 से बड़ी है तो इससे पहले एक add कर देंगे तो वो 21 किस्तान पर क्या हो जाएगा 22 हो जाएगा यहाँ पर 0 है इसका मतलब answer जो आ कर दिया मैंने तो इसमें इस परकार आपके स्वाल आ जाएए जैसे कि minus 1 आ गया जो नम डिजिट है वो minus 1 आ गया तो यह आपके मैन संख्या है इसमें आपको क्या करना है minus 1 यहीदि minus देखिए एक आ जाए तो दसमलों के बाद एक संख्या तक रखेंगे 2 आ जाएगे 2 जीरो आ जाए तो रखना ही नहीं दसमलों के बाद कोई भी डिजिट minus 1 आ जाए तो दसमलों के बाद तो आपको कुछ नहीं रखना है लेकिन minus 1 का क्या मतलब हुआ जो भी यह नमबर दिया हुआ है यह देखिए 10 का गुणांक नजदीक कौन सा हो रहा है 10 का 10 का जो multiple हो रह है और फिर इदर शार्ट है तो 67 के नजदी कौन सा 70 हो जाएगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा minus 1 के case में जो 66 है उसके just pass में जो सेंक्या है वो यह दी 10 से भाग जाती है तो कौन सी है 70 है तो इसका answer क्या आ जाएगा minus जो 1 हुआ तो 70 आ जाएगा यह यहाँ पर minus 2 हो जाए minus 2 का मतलब क्या है आपको 100 का गुणज लेना है multiple लेना है तो 100 का गुणज यहाँ पर 67 के पास में क्या हो जाएगा आपके 66 के पास में 100 का तो 100 ही है तो इसमें यही माइनस 2 हो तो 100 आ जाएगा minus 3 है तो आपको 1000 का गुणज लेना पड़ेगा फिर इस परकार तो यह यही मा क्या 5 या 5 से बड़ी है तो जो आप round कर रहे हैं उसको एक add कर देंगे तो simply round हो गए round up की बात करें और round down की बात करें अब इसको देख लेते हैं round up और round down में क्या होगा round up में तो same round वाला ही concept है और round up में ये भी जरूरी है कि आपको जो भी thing की आई की वो एक add कर देंगे चाए वो 5 या 5 से कम क्यों नहों जैसे कि मैं round up को example सहित बताता हूं कि आपका round ये round up है तो round up में आप क्या देख पा रहे हैं यहाँ पर जैसे कि ये वाला आपके d10 वाली ये सोहरी यहाँ पर ये d10 है तो d10 वाली डेसिमल के बाद जो एक डिजिट तक कौन से से क्या 15.55 है उसमें डेसिमल के बाद एक डिजिट तक round up करेंगी तो क्या हो जाएगा आपके 15.5 है अप कर रहे है तो 15.5 में क्या कर दूँगा च्छे कर दूँगा तो यहाँ पर answer क्या आने चाहिए 15.5 ये आपके हो गया 15.6 और इस परकार ये next वाले में बात करूँ तो इसमें क्या किया इनोंने कि ये वाले जो आपके 16.4 2 3 जे देख पारे 16.4 2 3 इसको आपको round up करना है तो आपको कितने डिजिट तक करना है अगे कॉमा के बाद 2 दिया हुआ है तो आपको 2 डिजिट तक round up करना है तो 42 के दसमलो के बाद round up करेंगे संख्या कितने आनी चाहिए 16.42 अब अब करना है तो एक बढ़ा दीजे 16.43 आ जाएगा आपके answer तो ये देखिए 16.43 तीन आ गया तो round up की case में क्या धान देना है कि जो आप दस्मलों के बाद जैसे कि 2 कॉमा के बाद 2 है तो 2 डिजिट तक आप round करेंगे और उसमें भी ये ध्यान में रखना है साहे संख्या जो आप 2 डिजिट तक करें उसके बाद वाली संख्या चाहे 5 या 5 से छोटी क्यों नहों लेकिन उसमें एक डिजिट आप बढ़ा देंगे round up का मतलब यही है कि चाहे कुछ भी संख्या है आपको एक डिजिट बढ़ा नहीं है आपर जैसे कि आप रिदी आजाए minus 1 minus 1 आजाए तो वो क्या हो जाएगा round up के case में देखना जैसे कि round में आप क्या कर रहे थे minus 1 में आप 10 का multiple देख रहे थे जो संख्या के pass में हो लेकिन pass में कम भी हो सकता था जदा भी हो सकता और round up में जो minus 1 आजाए यह दी जो number digit up तो d12 ओई आप देख पार है यह वाली जो संख्या है इसमें आपको round up करना है minus 1 को यह reference लगते हुए number of digit minus 1 का क्या मतलब हो गया कि 21.612 के बाद जो संख्या आएगी वो है 10 का गुर्द होना चाहिए 10 का उसमें भाग जाना चाहिए तो आप क्या कहेंगे 21 से पहले जो 20 ह वो अप मांग रही है minus गिया हुआ है तो 21 के बाद आप कहेंगे जिसमें 10 का भाग जाता हूँ वो 30 है 21 से पहले नहीं लेना है round up कर रहे है और यदि इसमें minus आ जाए तो आपके यह आप answer आदेगा 30 और यदि मैं बात करूँ इसमें आजाए 0 आजाए तो 0 का मतलब क्या 66 में एक एक साथ हैं लेकिन decimal के बाद कुछ भी नहीं आना चाहिए क्योंकि आप 0 दे दिया है और round up किया जा रहा है तो 66 का क्या हो जाएगा 68 हो जाएगा चाहिए संख्या में 5 या 5 से कम क्यों न हो यदि round होता तो round में आपके यहापर क्या हो जाता 66.1 एक साथ 0 होता तो आप 67 ही करते round में क्योंकि उसमें 5 या 5 से बड़ी संख्या होनी चाहिए लेकिन round up में कुछ भी हो आप उसमें क्या कर देंगे 68 कर गया जाएगा जी 0 आ जाए और round down में just इसका उल्टा हो जाएगा उसको थोड़ा बड़ा देते हैं और अगला जो आपकी फंक्षन है वो round down का है यह आप जो देख पारे हो तो round down में क्या होगा कि जो भी आपकी संख्या है जैसे कि इस परकार से यह round down का फंक्षन हो जाएगा बराबर उसके बाद round down हो गया तो इस परकार फंक्षन लिखते हैं कोई भी फॉर्मला एंटर कर निचे यह answer में तो round down में ऐसे नहीं कि आप एक डिजिट कम कर देंगे जो डिजिट है वैसा ही रहने देंगे अप नहीं होने देना है चाहिए दसमलों के बाद कुछ भी आ जाएं जैसे कि आपर 15.55 है तो 15.55 में मेरे को एक डिजिट तक round down करना है तो मैं क्या करूंगा 15. 15.5 करूंगा नकी 15.4 और नकी 15.6 करूंगा जैसे कि आपर 15.55 है तो अमुमन round में क्या हो जाएगा 15.6 हो गया जैसे कि ये हुआ था 15.6 और round अप में क्या हुआ था आपको कम भी नहीं करना ऐसे नहीं 15.4 कर दो तो as it is है एंटर करूँगा तो 15.5 आ जाएगा फिर मैं इसमें बात करूँ यह अपन राउंड डाउन कर रहे हैं 16.149 को तो 16.149 को कॉमा के बाद 2 संख्या तक तो decimal के बाद आपके 2 संख्या आनी चाहिए यहाँ पर function काम में कर रहा है इसलिए 16.14 ही answer आ जाएगा फिर यहाँ पर मैं बात करूँ यहाँ पर यहाँ आजाए आपके minus 1 आ जाए और उसमें अपन क्या कर लेता है round up में minus 1 है नहीं 10 का वो multiple होना चाहिए संख्या और round down में वो कम होनी चाहिए round up में तो बड़ी वाली संख्या जैसे कि 21.61 में round up किया था उसमें आपके minus 1 आ जाए यहीं गॉमा के बाद तो 10 का जो गुनज होगा वो बड़ा होगा 21.62 से तो 21.62 से बड़ा जो गुनज 10 का है वो 30 से इस परकार round down में जो गुनज होगा वो 10 का होगा लेकिन वो क्या है जो संख्या दी हुई है उससे छोटा होना चाहिए उसके पास जो भी नियरवाला है 21.62 में इसके पास इससे छोटा कौन सा गुनज है जिसमें 10 का भाग जाता है तो वो 10 का गुनज हो जाएगा 20 हो जाएगा तो एंसर इसमें क्या आ जाएगे माइनस एक में 20 आ जाएगा और बात करूं यहाँ पर एजी 0 आ जाए कौमा के बाद 0 आ जाए जो डिजिट है 67.1 एकसा तो 0 के केस में आप क्या करेंगे decimal तो आपको रखना ही नहीं उसके बाद कुछ हैं क्या आईगी नहीं और round down हो रहा है तो आपको 60 ही रहने देना है round up हो रहा था तो उसमें 68 आपने कर दिया था लेकिन या पर round down में यह 60 ही रहेगा तो यह तो आपकी हो गया round down का का काम round up का और round का आपको आई hop समझ में आगे हैं अब थोड़ा ऊपर चलते है जिसमें M round आ जाएगा फिर फलोर है और शिलिंग है उसके बाद आपके trunk or even तो यह थोड़ा देख लेते हैं M round की मैं बात करूँ M का मतले भी क्या है यह multiple है multiple जो आपन देख पा रहे थे तो इसमें क्या करना है M round में यह आपके M round है जैसे कि F 10 का आपको करना है F 10 वाला कौन सा है यह वाला से M देख पारे हो 15.6 15.6 में और M round में होता क्या इस परकार लिखा जाएगा formula आपको देखना है example में जो स्वाल आएगा इस परकार से याएगा बराबर दे दिया M round दे दिया उसके बाद यह छोटा पॉस्टक फिर दे दिया कोई भी value दे दिया जाए कि जैसे कि 15 point जैसे कि M round में आपको 20 दे दिया और 22 दे दिया ओके और उसके बाद आपको दे दिया जार तो इसका क्या इन सुरा जाएगा M round 22 जार तो आप यह पर क्या देखेंगे कि 22 में 4 का भाग जाता है तो नहीं जाता है तो क्या करना है 22 के पास ऐसी कौन सी संक्या है जिसमें 4 का भाग जाता है 22 के निरबई कौन सी संक्या जिसमें 4 का भाग जाता है तो आप कहेंगे एक तो 20 है और एक क्या है 24 है तो लेकिन M round में जो नियर की संख्या 20 और 24 है 22 से बराबर अंतर पर है तो बड़ी बाले संख्या देखनी है तो 24 हो जाएगा 24 में 4 का भाग जाता तो M round जो 224 का अंसर क्या आजाएगा वो आजाएगा 24 तो अपन यहाँ पर देख भी लेते हैं उदान साई जैसे कि यह M round आपको करना था F10 में जो value है उसको 0.5 का multiple देखना है तो F10 में 15.5 है और 15.5 में आपको क्या करना है 0.5 का भाग जाना चाहिए 15. 15.5 में 6 में सोरी यह वाले F10 की क्या 15.6 में 0.5 का भाग जा रहा है आप कहेंगे नहीं जा रहा है तो इसमें भाग जाने के लिए मैं क्या करूंगा इसका नीरवई देखूंगा किसमें भाग जा रहा है 15.6 से थोड़ा ज्यादा या फिर थोड़ा कम आप कहेंगे 15.5 में जा रहा जो कि 0.0 एक कम है बिल्कुल जा रहा है 15.5 में जा रहा है तो मैं आपर क्या कर दूँगा 15.5 कर दूगा एंस फिर क्योंकि 0.5 का उसमें भाग जा रहा है और उसके तो बाद में 15.6 के बाद किसमें जाएगा फिर आप कहेंगे 16 में जाएगा 0.5 का तो वो काफी ज ओके तो यह एंसर क्लिक है, इसमें पंदरा पर पउइंट पांच आजाएगा इसी प्रकार इस पर मुले की बात करें, तो सोना पर प्वैंट चोधा में 0.05, तो 0.05 की बाते क्या 17.14 में भाग जाता हैं, नहीं जाता हैं, यह आप देख पारे हो कॉमा के बाद वाला multiple काम में आएगा यहनि कॉमा के बाद जो भी सेंख्या होगी उसका multiple देखना है जो पूछा हुआ नंबर है नंबर कौन सा पूछा है 22 पूछा हुआ स्वाल एक्जम्पल में इस परकार से आज जाएगा एम राउंड जो मैंने बता है 22 जार है तो इसमें आप क्या करेंग उत्तर में आप देखेंगे जार का भाग दीजी 22 में जारा है नहीं जारा है तो किसमें जारा है 22 के पास वाली सिंख्या देखी 22 के पास वाली सिंख्या 20 है और 24 है और दोनों में अंतर देखे, जो सबसे निकटतम है, तो आप कहेंगे 22 के निकटतम 20 और 24 बराबर अंतर पड़ा है, तो ज्यादा वाली हो जाएगी, यहाँ पर 23 आ जाए, 23 के बाद आपके आ जाए, सोरी, यहाँ पर 21 आ जाए, फिर आपकी 4 आ जाए, अब आप 21 में 4 का जाए, तो आप कहेंगे 20 है, और 24 है, लेकिन 21 के पास में 20 है, तो वापर एंसर 20 आ जाए, जैसे कि मैं आपको करके बता देता हूँ, यहाँ पर एक्सल में, यहाँ पर करना है, तो बराबर कर दूँगा, उसके बाद मैं करूँगा, एम राउंड, तो एम राउंड यह फं कमेंड बॉक्स में बता दीजिए, फिर इसको मैं एंटर करूँगा, तो मेरे एकोर्डिंग यहाँ पर एंसर क्या आना चाहिए, तीन का 25 में भाग नहीं जाता है, तो आप कहेंगे किस में जाता 25 का, तो 25 के निरभाई डिजिट देखी, जिसमें 3 का भाग जाता है, तो ए देखी बढ़ते हैं, आपके M round concept के लिए हो गया है, round, round, up, round, down का हो गया है, अब जो आपके एक काली exam में स्वाल आया था, फॉलोर का और शिलिंग का वो देख लेते हैं, अब देखी जो देख लेते हैं, अपन फॉलोर का जो exam में स्वाल पूच्छा वादिली पुलीस प पांच दे दिया, फिर, 3 दे दिया, और इसका answer क्या होगा, तो फॉलोर का मतलब क्या हो जाएगा, जो होता है, first, first का ओपर होता है, नीचे, उसके उपर क्या होती है, शत होती है, सिलिंग होती है, तो ये दोनों ही एक दूसरे के opposite हो जाएंगी, फॉलोर में क्या होता है, round ये given number down nearest multiple, जैसे कि आपने m round में किया था, m round में न तो आपने उपर का किया था, कि उपर वाला जो multiple है, उसमें उपर वाला answer या फिर नीचे वाला, उसमें जो भी निकरतम था m round में, वो अपन कर रहे थे multiple वाला लेकिन फलोर में निकर्तम में भी सबसे नीचे वाला देखा जाएगा जैसे मैं example लेकर आपके कावर करता हूँ 5 हो गया तीन हो गया आप देजी तीन का 5 हो भाग जाता है नहीं जाता है तो किस में जाता है पाउस से कम का देखिए आब ऐसा नहीं कि आप 5 से ज्यादा का देख लेंगे क्योंकि आप M round में तो उसके निकर्तम देङ जाएं जिसमें एक मिट तो यह आपके पांच के कम कौन सा हो जाएगी संक्या तीन है तीन का तीन में भाग जाएगा तो बिलकुल जाएगा यदि मैं छह लूंगा तो पांच से ज़्यदा नहीं लेना है यदि आप पर पांच तीन से पहले में लिख दूँ शिलिंग तो आपके पूरी seat बनी हुई है इसमें ये फॉलोर का फॉर्मूला आप देख पा रहे हो जो function enter है और इसमें मैंने क्या क्या है C18, C18 है ये 12 है और 12 के बाद, 5 तो 12,5 answer क्या आना चाहिए आपके according 12,5 आगे कौन सा function है फॉलोर का function है फॉलोर जो नीचे होता है फर्स होता है तो आप कम का देखेंगी जो 5 का भाग 12 में नहीं जा रहा है तो किस में जाएगा 12 से कम वाली सेंख्या देखे आपके 10 में जाएगा जश्ट 12 से कम वाली उसके निकटतम देखना है से नहीं 12 से कम तो 5 भी है लेकिन निकटम देखिए 12 से कम 10 है तो 10 में चला जाएगा भाग answer क्या आने चाहिए इसमें 10 आने चाहिए तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यह आपके answer क्या आगया 10 आगया इस परकार इसमें भी देखिए C 19 जो 18 वाली सेंख्या है और 18 के बाद 4,4 है तो 4 का 18 भाग नहीं जाएगा तो किस में जाएगा 18 की निकटम सबसे कम वाली सेंख्या 18 से कम वाली कौन से सेंख्या जिसमें 4 का भाग चला जाए तो आप कहेंगे वो सेंख्या तो 16 है तो इसका answer क्या आनच्ची फ़लोर के केस में 16 आनच्ची यहाँ पर सिलिंग आ जाए तो सिलिंग में आप खुद बता सकते हैं अब सिलिंग उपर होता है जो आपके सत उपर होती है तो शत उपर होती है तो आपके क्या करेंगे 48 से बड़ी वाले सिंख्या देखेंगे जिसमें extra का भाल चला जाए जesz्ट बड़ी वाले को ऑषिए 20 तो सिलिंग के केस क्या आनच्च को जही है तो यह लंगे आपके सीट व और फिर कॉमा के बाद 3 है आप 17.7 ते 3 का तो भाग नहीं जा रहा है तो आप क्या करेंगे 17.7 से कम वाले संख्या देखे जिसमें 3 का पूरा भाग चला जाए तो आप यहापर क्या देखा 16 तो है नहीं 17 भी नहीं यह कम फिर 15 है 15 में 3 का भाग जाता है बिल्कुल करेक्ट हो आप 13 और 2 कर दिया डिरेक्कली आपने एंटर कर दिया 13 और 2 आप 2 का भाग दीजिए 13 में नहीं जा रहा है तो आप क्या करेंगे 13 से जश्ट बड़ी संख्या देखे ज़स्ट निकरतम बड़ी संख्या कौन सी 14 है 14 में 2 का भाग जा रहा तो करेक्ट एंसर क्या हो जाए च पंदरा और साथ आ जाए तो साथ का पंदरा भाग नहीं जाता है तो साथ का भाग किस में जाता है जो पंदरा से बड़ी वाली सिंख्या जेश्ट तो आप कहेंगे साथ का भाग तो जोदा में जाता है लेकिन वो तो पंदरा से छोटी वाली सिंख्या चोटी यह दिया आप पर फॉलोर आता तो आप 14 कर देते लेकि पंदरा से बड़ी संख्या जिसमें साथ कर दाता है तो डारिक ली 21 ही आएगी तो एंस्वर 21 आगा तो यह फॉलोर और श्रिंग आपके अच्छी तरह से काउर हो गया एम राउंड में क्या होता है आपको देखना है पास वाली जो निकरतम संख्या ऐसे नहीं देखना है कि उसके बड़ी वाली या फिर छोटी वाली तो एम राउंड में जो मल्टिपल आप देखेंगे वो पास वाली कोई भी संख्या हो सकती है बड़ी भी हो सकती है छोटी भ बराबर M round यह आपके M round हो गया और फिर यह 15 और कॉमा साथ यह नहीं साथ का multiple देखना है एंस यह आपर भी 14 आएगा ओके तो आई होब यह आपको दोनों concept clear हो गया है M round का sling का follower का बाकि round round आप round down बिलकुर इजी था और दोस्तों यहाँ पर एक Excel का formula जो लगबर प्रतिक से पर पूछे जा रहा था function तो हो गए बाकी formula भी इस परकार से स्वाल आ रहा था जैसे कि बराबर हो गया उसके बाद दे दिया इन्होंने 64 भाग फिर 8 भाग 4 भाग 2 answer क्या आगा यह पूछ रहते तो इसमें करणा क्या होता है सबसे पहले जो भी पहली वारी सिंख्या देखी जैसे 64 है उसमें आप भाग दे दीजी इस सेकेंड वाली का 8 का तो answer आजएगा 8 फिर 8 में भाग दीजी यह थार्ड वाली 4 का तो क्या जाएगा 2 अब 2 में last वाली का भाग दीजी answer आजएगा 1 या फिर मैं आपको इ 160 और भाग की case में इस प्रकार यह करते हैं और फिर आपके 8 था 4 था और 2 था answer क्या आना चाहिए अपने according आपने क्या था एक आना चाहिए एक आना बिल्कुल correct है तो इस प्रकार इसका answer होगा कुछ भी आजएग जैसे कि 144 भाग और फिर आगया जैसे कि 12 भाग 2 आगया answer य इस प्रकार आप directly answer निकाल सकते हूँ धन्यवाद नेक्स्ट आपके हैं आई एंटी जो integer है और ट्रंक है तो इन दोनों को देख लेते हैं एक साथ या पर मैं बात करूँँ सबसे पहले integer की तो नाम सी इस परष्ट है आई एनट यह नि पूरुनांक आएगा या आपर क्या आएगा पूरुनांक आएगा जो की नंबर्स डाउन होगा जैसे कि अपन अप डाउन अभी कर रहे थे नंबर्स में तो आई एंटी वाला जो फंक्शन आ जाए तो उसमें छोटे वाला पूरुनांक लिए जाएगा जैसे कि एक्जांपल के रूपे में बताऊं यह आपक केस में पूर्णाग में कन्वर्ट करना है तो पूर्णाग में आप बदलेंगे तो iint के केस में क्या ध्यान में रखना है पूर्णाग में बदलने पर आप ऐसे भी कर सकते हूं 2.45 तीन बदल देंगे लेकिन यहां पर डाउन होगा round से number down to the nearest integer. उसके पास में जो integer है तो 2.45 के पास कौन सा integer है? सबसे छोटा वाला 2.45 से छोटा वाला. तो आपकी इंगे 2 है. एस्ट पास p2 आजाना चाहिए, 2 आजाना चाहिए आई-औन्टी के case में है जगे इसको अजुन इसको अपकन Excel sheet में देख रहते हैं तो यह आपके हो गया जैसे कि यह enter है यह आपको formula जैसे कि बराबर int v25, v25 value क्या है 2.45 है और इसको मेरे को integer करना है तो क्या answer आना चाहिए 2 आना चाहिए क्योंकि इसमें down करेगा जो nearby, nearest integer है 2.45 के पास में कौन सा पुर्णांग है 2 है और 3 है लेकिन जो 2.45 के nearest कौन सा है जो उच्छे छोटा है तो down करना है तो 2 हो जाएगा सीधा answer 2 इस परकार 2.61 है 2.61 में भी integer निकालना है तो आप कहेंगे जो nearest integer क्या आना चाहिए 2.61 के पास में 2 है या पर 3 है लेकिन दिखने में बतु क्या है 3 इसके पास में पुर्णा एंसर क्या आएगा 2 आएगा क्योंकि INT में देखा जाता है डाउन वाला integer जो पास में है डाउन वाला integer वो ही answer होगा यहीं कम वाला 2.61 से कम वाला कौन से आप कहेंगे 2 हो जाएगा और इस परकार में बात करूँ माइनस में 6.22 दे दिया माइनस 6 बड़ा है या फिर माइनस 7 बड़ा है तो यहाँ पर क्या है माइनस में जो संक्या छोटी होती है उतनी बड़ी होती है तो माइनस 6 माइनस 7 से बड़ा है तो माइनस 6 के पास में minus 6.22 के पास में पुर्णांग कौन से तो आपके एक तो minus 6 है एक minus 7 है लेकिन आपको देखना है पुर्णांग में कम वाला पुर्णांग था कम वाला पुर्णांग में क्या है minus 6 के बाद minus 7 minus 6 से भी छोटा है संक्या मैंने दे दी 15.7,2,8,9 कुछ भी मैंने लिख दिया और मैंने यहाँ पर इस परकार इसमें ट्रंक का जो फांग लागा इस परकार आएगा बराबर ट्रंक और यह छोटा कोश्टक फिर कोई नंबर है यह वाला जैसे की संक्या हो गया और फिर आपके कॉमा आ जाएग कितने डिजिट तक आपको उसको एंसर लाना है दसमलों के बाद जैसे की मैंने लिख दिया दसमलों के बाद मेरे को चाहिए एंसर दो डिजिट तक और ट्रंक में क्या होगा चैंजेज बिल्कुल भी नहीं होगा एज इट इस दसमलों के बाद जो भी दो संक्या वो लिख देंगे उसके पीछे कुछ भी है आपको नहीं देखना है तो मैं एंसुर क्या लिख दूँ डारेक्टर डारेक्ट लिख दूँगा पंदरा पॉइंट बहतर एंसुर हो जाएगा जब इसको मैं ट्रंक करूंगा तो ट्रंक के बाद आपको चेंजेज नहीं करना दस्मलों के लेना फिर पर रहा है प्लारेक्ट जित्तरी भी जैसे की दो डिजित लेनी है तो दो भी ठारकार इसको मैं एकसल रिट में एक फिर बता देता हूं आपको यह आप देखिए तो ट्रंक हो दबल क्लिक नहीं हो रहे है, तो टंक हो गया, एक प्रडच और नौः है, और कोमा के बाद एक है, इसका मतलब क्या हुआ, दस मले के बाद आपको एक और ले ले लिए हैं, तो एक प्रडच नौगा, उसके बाद ऐसके बाद आपको फांच थे बढ़िव Glue rape आपको कुछ भी के बाद 2 संख्या एज इटिज ले लेनी है तो 10.98 मैंने एज इटिज ले लिया फिर 2.74 है तो उसमें बाद कॉमा के बाद 0 है जीरो का मतलब क्या हुआ दसमलों के बाद आपको कोई भी डिजिट सिंख्या रख चाहिए ही नहीं तो नहीं चाहिए तो मैं क्या करूंगा यहापर एंसर क्या आ जाएक आपके trunk में आपको करना क्या होता है कोई भी संख्या है वो 5 या 5 से बड़ी है दस्मलों के बाद वो कुछ भी नहीं देखना होता है जो edge it is संख्या रखनी है तो 0 है तो आपको दस्मलों के बाद जो भी संख्या है उसको 0 कर दो तो आपके answer क्या आना चाहिए दो आना चाहिए इस परकार यहीं मैं बात करूँ माइनस एक आजाए यह जैसे कि 16.66 है उसके बाद कॉमा करके माइनस एक कर दिया यही एक कर रहा होता तो दस्मलों के बाद एक लेते 0 कर रहा होता तो दस्मलों के बाद कुछ भी नहीं लेते माइनस एक कर दिया, इसका मतलब दसमलों के बाद भी जो सिंख्य है, उसको भी एक जीरो कर दीजिया, आप जैसे कि यह 16.66 है, माइनस एक किया, तो सिंख्या तो हट ही जाएगा, पॉइंट के बाद कुछ आएगा ही नहीं और जो 16 वाली सिंख्या है, इसमें भी मैं 0 कर दूँगा, 0 कैसे कि 1 जो 6 है, माइनस एक किया, तो दसमलों के बाद 1 सिंख्या को 0 कर दो तो 1 0 हो जाएगा, यह यहाँ पर इस परकार आजाएगे, माइनस 2, दसमलों के बाद जो भी संक्या ही उसको मैंने 0 कर दिया दस्मलों के बाद 2 संक्या को 0 कर दिया आपर मैंने 1 संक्या ले ली और इसमे इदी में माइनस 2 करूँ तो क्या आनज चाहिए यह आप फॉम्ला देख पारे हो माइनस 2 आप खुद एंसर कमेंट करके बता सकते हो जितने माइनस कर रहे हो दस्मलों के बाद उतने ही आपको 0 करते जाना माइनस 2 किया तो कितने 0 किये थे मैंने दस्मलों से पहले वाले तो बाद तो 0 हो नहीं है दस्मलों के पहले हो जाएगा माइनस में ट्रंक में फिर minus 3 किया मैंने या पर तो क्या हो जाएगा तो दसमलों से पहले 3 संख्या 0 हो जाएगी 2 के पीछे 3 0 2 जार आजाएगा तो यह ट्रंक में यही माइनस में आजाए तो ऐसे करना है और 0 आजाए तो दसमलों वाला रखना ही नहीं है जो भी एक संख्या है वो बच्ची भी र करना और इंडिजर में आप क्या कर रहे थे डाउन कर रहे थी उसके पास वाला आप पुर्णांग देख रहे थे जैसे कि 2.45 है तो पास वाला पुर्णांग क्या आ रहा था 2 आ रहा था 2.61 में भी पास वाला में डाउन कर रहे थे कम वाला हो रहा था ओके अब देख रहत और स्वाल में old even से इस प्रकार formula बैस पर स्वाल पूछी ला जाए computer में जैसे कि यह ऐसे स्वाल बन सकता है बराबर दे दिया उसके बाद आपको क्या दे दिया जैसे कि old double d दे दिया फिर cost up में दे दिया और इन्होंने दे दिया 2.4 एन्सुर बताईए old का मतरब क्या हुआ इस संख्या को विश्रम संख्या में बदलना है और विश्रम संख्या में भी आपर round up होगा दोनों ही संख्या में even और old दोनों ही case में round up होगा nearest old number तो 2.4 है और इसके पास वाले संख्या देखिए जो बड़ी संख्या हो वो विश्रम संख्या हो तो आप कहेंगे 3 हो जाएगी इसका answer इस पर करेदी 5.5 है और इसमें ओड निकालना है तो आप क्या करेंगे 5.5 है और नजदीक वाली देखिए कौन सी विश्रम संख्या है तो आप कहेंगे नजदीक वाली छोटी लूँ या बड़ी लूँ छोटी की केस में क्या हो जाएगी 5 है लेकिन यहापर अप करना है ओड में round up होगा तो क्या direct answer हो जाएगा 7 हो जाएगा विश्रम संख्या है विश्रम संख्या है तो 7.12 हो गया ओड लेना है आपको 7.12 का तो 7.12 का विश्रम संख्या आप करेंगे 7 तो हो जाएगी विश्रम लेकिन ओड में मैंने क्या का round up कर दी जी जो इसके नजदीक वाली विश्रम संख्या है तो इसके नजदीक वाली साथ के बाद कौन सी है no हो जाएगी तो even के बात करूं इस से हम संख्या को मैं even में भी बदल देता हूं जैसे कि यह संख्या है आपके 2.4 इसको मेरे को इवन बदलना है स्वाल इस परकार आएगा बराबर इवन और फिर कोश्टक 2.4 आप एंसर क्या करेंगे इवन में देखे इवन का मतलब क्या हुआ संख्या और इवन में आपको सं करना है तो 2.4 के बाद वाली संख्या देखे दोनों में round up उपर वाली 2.4 के बाद वाली संख्या जो संख्या है तीन तो विश्टक में फिर 4 है तो एंसर क्या आना चाहिए चार आना चाहिए इसको मैं थोड़ा एकसर में आपको बता देता ताकि यहां से आपको पता चलदा है जैसे कि मैं even की बात करूँ even यानि क्या sum हो जाएगा तो even के बात यहां पर यह आपके हो गई नंबर हो गया ओके 4 ठीक है यह वाली cell थी आपकी I25 I25 यह आपकी cell है यह जो संक्याद एक पर है 2.4 है इसको आपको even में कन्योट करना है और even का मतलब क्या है sum sing के लानी है जो बड़ी वाली 2.4 की बाद sum sing के कौन सी आपके जा रहे तो answer जा रहा जाएगा इसी परकार यहापर बात करूँ 5.5 के बाद की sum sing के कौन सी आपके 6 तो answer जाएगा और next यहापर बात करूँ 7.12 के बाद की sum sing के कौन सी तो directly 8 है तो यह 8 आ गया और ओड में क्या है विश्रम है जैसे कि यहापर हो गया है 2.4 की बाद में विश्रम सिंख्य क्या कौन सी तो यह 3 हो गया फिर आपके 5.5 के बाद में round down कर रहे थे और integer का मतलब यह पुर्णांक में बदलना जो भी सहीं के दसमलो है उसको पुर्णांक में बदलना है वो भी छोटे वाले जैसे कि 2.1 एक सर्थी तो आपने क्या के दमापर 2 किया था और उससे पहले अपने ceiling देखा था ceiling कहा पर होता है इच्छत जो ऊपर होती है और ceiling में आप क्या कर रहे थे multiple वाला था जो significance देख रहा था जैसे कि एक बार थोड़ा ही दो बार आपन रिवाइज कर देते हैं ताकि concept आपका सभी clear हो जाएं तो ceiling में आप क्या कर रहे थे स्वाल में आ रहा था C, A, I, L, I, N, Z और फिर costak दे दिया 5 दे दिया, 3 दे दिया और 3 का भाग जा रहा क्या पांच में नहीं जा रहा है और ceiling case में आप क्या कर रहे थे ज्यादा कर रहे थे 6 में जा रहा थो answer छे हो गया और यदि आपर दे दिया रहता फलोर दे दिया रहता तो 3 में 5 का नहीं जा रहा फलोर जो नीचे होता है फर्स तो कम कर देते आप 3 का 5 में नहीं जा रहा तो 5 से चोटी कौन सी 3 है तो answer 3 हो गया तो यह आपकी हो गया और M round में क्या था जो भी नजद्रिक वाला था आपकी multiple वो correct हो जाता उसके पहले आपने round up round down देखा था और round देखा था तो यह सारे concept एक वीडियो में कवर हो गए वीडियो कैसा लगा comment box में जरूर बतान आपके exam कब है next step में वो भी comment कर देना कौन से एक्जाम है मिलते हैं इसे किसी नए वीडियो के साथ तब तक के लिए वंदे मातरम जाहिन दोस्तों